लगातार हो रही भारिष से जन जीवन अस्त वियस्तों हो रहा है। इन दोर में बेटमा नगर और आस्पास के गरामीर इलाकों में कल शाम से हो रही भारी भारिष से कई वर्सों के रिकार तूट गए। वहीं अत्य दिक भारिस होने से निशले इलाकों पानी भर गया है और नगरा ग्रामीन इलाकों में संपर तूट गया है बेटमा से पितमपूर को जोडने वाले परमुक मारगों पर बादीपूरा बालाजी इस्तित रपट पर भी पानी भरने से मारग अउरुद्ध हो गया ह लोगों का आवागमन बाधित हो गया है इसके साथ ही समीपस्त ग्राम कलारिया की गंभी नदी में भी जल इस्तर बढ़ गया है जिसे कारण कई नीशले इलाके जल मगन हो गये हैं इंदोर और इस्ति चोईतरा मिस्कूल के पास रपट पर पानी आने से इंदोर जाने का मा सब्सक्राइब को समय के लिए बंद हो गया था बेट मां से समवा देता की रिपोर्ट है है आप देख रहे हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल विना मुले